अमेठी कोतवाली क्षेत्र अंतर्गत नुवावा गाँव में आज शाम उस समय हड़कंप मच गया जब अपनी ही दुकान पर बैठे राजेंद्र प्रसाद शुक्ला से एक युवक ने ट्रैक्टर के संबंध में जानकारी हासिल की। जब युवक ने पूछा कि यह ट्रैक्टर लखनलाल का है तब राजेंद्र प्रसाद ने बताया कि नहीं, यह मेरा है। राजेंद्र प्रसाद शुक्ल का ये कहना तभी युवक ने राजेंद्र प्रसाद के ऊपर अवैध तमंचे से फायर कर दिया, जिसके चलते राजेंद्र प्रसाद शुक्ला घायल हो गए। गोली चलाने के बाद तीनों युवक बाइक से फरार हो गए। घटना के तत्काल बाद आनन फानन में राजेंद्र प्रसाद के परिजनों ने घायल अवस्था में राजेंद्र को लेकर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र अमेठी पहुँचे, जहाँ पर मौजूद डॉक्टर सौरभ सिंह ने घायल राजेंद्र का इलाज किया। बताया जा रहा है कि राजेंद्र के पेट में तीन छर्रे घुसे थे। इलाज के बाद सभी छर्रे निकाल दिए गए। अब राजेंद्र प्रसाद शुक्ला की हालत खतरे से बाहर बताई जा रही है। घटना की सूचना मिलते ही तत्काल अमेठी कोतवाली के प्रभारी निरीक्षक इंस्पेक्टर अरुण कुमार द्विवेदी अपनी टीम के साथ सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र अमेठी पहुँचे, जहाँ पर उन्होंने घायल राजेंद्र प्रसाद शुक्ला से घटना के संबंध में पूरी जानकारी ली। राजेंद्र प्रसाद शुक्ल ने बताया कि जिस ट्रैक्टर के विषय में वह युवक पूछ रहा था वह मेरी बेटी के बेटे का है, अर्थात मेरे नाती का है। एक युवक ने मुझ पर तमंचे से फायर किया और ट्रैक्टर के पीछे खड़े दो अन्य युवक को मिलकर तीनों लोग मौके से भाग निकले। राजेंद्र प्रसाद ने बताया कि तीनों लोग बाइक से आए हुए थे। हालाँकि घटना के कारणों का अभी तक पता नहीं चल सका है। पुलिस प्रत्येक एंगल से इस घटना की जाँच करने में जुटी हुई है। अमेठी कोतवाली के प्रभारी निरीक्षक इंस्पेक्टर अरुण कुमार द्विवेदी ने बताया कि अभी घायल की ओर से किसी भी प्रकार की कोई तहरीर प्राप्त नहीं हुई है। तहरीर प्राप्त होते ही सुसंगत धाराओं में मुकदमा पंजीकृत कर लिया जाएगा। फिलहाल पुलिस अपने तरीके से पूरे मामले की जाँच पड़ताल में जुटी हुई है। शीघ्र ही इस बात का खुलासा हो जाएगा कि यह गोली चलाने वाले कौन लोग थे और आखिर राजेंद्र प्रसाद शुक्ला को उन्होंने गोली क्यों मारी।
क्या नाम है आपका?
राजेंद्र प्रसाद शुक्ल नुआवा।
कहाँ घर है आपका? क्या घटना घटी आज आपके साथ?
साहब हम अपनी दुकान में थे तो एक आदमी ट्रैक्टर हमारी नाती का है, बिटिया के बेटवा का।
हम्म
वो यहीं दुकाने पे खड़ी के हैरान तो वो पहुँचा तो कहता है लखनलाल का ट्रैक्टर है।
हम्म हम्म
किसका ट्रैक्टर है? लखनलाल का है।
हम्म।
तो हम कहें नहीं हमारा है। बस इतने साहब मार दी गोली से।
कितने लोग थे?
अब जौन गोली मारी सो तो ट्रैक्टर के पास अकेले रहा, लेकिन ओकरे ट्रैक्टर के पीछे जौन आटे दो और रहे।
किस चीज़ से आए थे वो?
जी।
किस चीज़ से आए थे बदमाश?
मोटरसाइकिल से।